प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माता जी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए। प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माताजी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए। प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माता जी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए। प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माताजी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए। प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माताजी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए। प्रिय मित्रों, आपके गांव में कबाड़ी वाला खुशियों का संदेश लेकर आ गया। जी हाँ, वही कबाड़ी वाला गाड़ी अब आपके घर के सामने खड़ी है। अरे ओ बहन जी, भाई साहब, समय आ गया है कि आप अपने घर के हर कोने से कबाड़ निकालें और उसे नगद पैसे में बदलें।
जी हाँ, क्या आपके घर में पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, cooler, mobile phone, TV, washing machine या फ्रिज पड़े हैं? अगर हाँ, तो आप इन्हें तुरंत निकालें और हमारे पास लाकर बेचें।
हमारी गाड़ी आपके गांव की गलियों और मोहल्लों में सिर्फ थोड़े समय के लिए आई है। इस गाड़ी का पूरा फायदा उठाइए और जल्द से जल्द कबाड़ लेकर आएं। यह गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी है, बस आपको अपने घर से कबाड़ निकालना है और लाकर हमें बेचना है।
जी हाँ, हम आपको लोहा, टीन, प्लास्टिक, गत्ता, पुरानी कॉपी, किताब, अखबार की रद्दी, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, कूलर, पंखा, टीवी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन जैसे किसी भी प्रकार के कबाड़ के बदले नकद पैसे देंगे।
हम जानते हैं कि आपके घर में बहुत सारा ऐसा सामान है जो अब आपके किसी काम का नहीं है, पर क्या आप जानते हैं कि यह कबाड़ आपके लिए पैसे कमा सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना। इस कबाड़ को बेचकर आप नगद पैसे कमा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की?
आइए माता जी, बहन जी, भाइयों और दोस्तों, अपनी पुरानी चीजों को निकालिए और हमें बेचिए। यह मौका बार बार नहीं आता। हमारी गाड़ी यहाँ केवल थोड़े समय के लिए है, इसलिए इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए।
आइए हमारी गाड़ी के पास और अपने पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
इस सेवा का मुख्य उद्देश्य न केवल आपके घर को अनावश्यक वस्तुओं से मुक्त करना है, बल्कि आपको उन वस्तुओं के बदले में पैसे भी दिलाना है जिनकी आपको अब जरूरत नहीं है।
हमारी यह कोशिश है कि आप इस सुविधा का भरपूर लाभ उठाएं और अपने घर को साफ सुथरा बनाएं। तो चलिए अब समय न गवाएं, अपने घर के हर कोने में पड़े कबाड़ को निकालें और हमारे पास लाएं। पुरानी किताबें, अखबार, टायर, ट्यूब, प्लास्टिक पाइप, खराब बैटरी, पुरानी मशीनें, पुरानी कूलर, पुरानी मोबाइल फोन, पुरानी टीवी, पुरानी वॉशिंग मशीन या पुरानी फ्रिज को बेचकर नगद पैसे कमाइए।
मेल फीमेल आवाज में प्रचार कैसेट बनवाने के लिए हमारे audio video mixing point YouTube channel को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।